और इधर बहराइच गोलीकांड के आरोपियों के एनकाउंटर पर सियासत और तेज हो गई। विपक्ष इसे फर्जी बता रहा है, तो वहीं मृतक रामगोपाल मिश्रा की पत्नी ने प्रशासन पर मदद नहीं करने का आरोप लगा दिया है।
बहराइच में रामगोपाल मिश्रा पर गोली चलाने वाले सरफराज और तालिब के एनकाउंटर पर विपक्ष ने सवाल उठाया है। यूपी पुलिस ने सरफराज और तालिब समेत बहराइच गोलीकांड के पांच आरोपियों के साथ मुठभेड़ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस एनकाउंटर में घायल आरोपी सरफराज और तालिब फिलहाल अस्पताल में है और खतरे से बाहर है। पुलिस सभी अभियुक्तों पर राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई की बात कह रही है। वहीं बहराइच गोलीकांड में मारे गए रामगोपाल की पत्नी ने कहा है कि प्रशासन साथ नहीं दे रहा, हमें न्याय नहीं मिल रहा है।
हम न्याय मांग रहे हैं, जो न्याय हमें मिल नहीं रहा है। पुलिस प्रशासन हमें न्याय नहीं दिला रही है। वो वो लोग घूस ले लिए हैं, उन्हें पकड़े तो ज़रूर हैं, लेकिन उन्हें मारा नहीं गया है। हम लोगों को दिखा दिया गया है कि पैर पे गोली मारी गई है, लेकिन इंसाफ हमारे साथ नहीं हो रहा है। पुलिस प्रशासन हमारे साथ बहुत अन्याय कर रही है, हमें इंसाफ नहीं दिला रही है।
रामगोपाल की पत्नी न्याय की गुहार लगा रही है। वहीं विपक्ष आरोपी के एनकाउंटर पर सवाल उठा रहा है।
सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए एनकाउंटर कर रही है। एनकाउंटर करना और नफरत को बढ़ावा देना, ये सरकार को नया तरीका मिल गया है काम करने का। ये अपनी सब नाकामी छिपा रहे हैं।
वहीं कांग्रेस ने कहा है कि सरकार पूरी तरह से फेल है।
दो दो घटनाएं यहाँ पे कर रहे हैं जो बहराइच में, ये पूरी तरीके से पूरी सरकार फेल है और पूरी तरीके से अपनी गलतियों को छिपाने के लिए सारी चीजें की जा रही हैं।